जो मेन विशे है जिस तरीके से कल कुछ नेताओं द्वारा हमारे पैंथर्स पार्टी के नेताओं द्वारा एक प्रेस एक मीटिंग का गठन किया गया जिसमें एहम फैसले जो पार्टी के लिएगे जो की बाकी जितने भी पार्टी बरकर हैं वर्किंग कमेटी के मेंबर हैं उनको शूर कर ये फैसले जो लिएगे हैं ये हम 25 पार्टी सीरे से नकारती है चुकि अगर कोई वर्किंग कमेटी की मीटिंग की जाती है तो वो अड्रेस जो है वो जब तक की हमारे प्रेजिडेंट प्रोफेसर बीम सिंग जी 25 पार्टी के हैं उनकी कंजेंट के बिना कोई भी वर्किंग कमेटी की मीटिंग नहीं आइगनाईज गर से था चुकि तीन बार पहले भी वर्किंग कमेटी की मीटिंग आइगनाईज करने की कोशिश की गई ड्यू टू लागडोन ड्यू टू बैड बैदर जो है वो तकित की गई और कुछ उस दिनों के लिए प्रोफैसर बीम सिंग जी आज दिल्ली में है और बहुत जल्दी जंबू में आ रहे हैं और इस मिटिंग का संग्यान लेंगे जिस में इस में इन्होंने कुछ एहम फैसले पैंथर्स पार्टी के लिए हैं उसको पैंथर्स पार्टी सीरे से नकारती है और साथी साथ हम जे कहना चाहते हैं कि कहीं न कहीं जो दूसरी पार्टी हैं वो पार्टी हैं जो हैं हमारी पार्टी को में कहीं नेताओं को सेन लगाने की कोशिश कर रही है और ये पैंथर्स पार्टी कभी भी मनजूर नहीं करेगी, कभी भी बर्दास्ट नहीं करेगी और हम आज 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 के माध्यों से ये कहना चाहते हैं जब तक हमारे प्रेज़ेंट वर्किंग कमेटी की मीटिंग को आइजगनाइज नहीं करते तब तक कोई भी फैसा जो है, वो इंपलिमेट नहीं होगा क्योंकि इस वक्त अगर प्रेज़ेंट जो है, वो पार्टी के इदर ठीक ह्यालात में है और उनकी हालात को जे भी बतायत देस्ट बताया गया उसमें और कमेटी में, मीटिंग में कि उनकी जो स्थिती है उनकी हालात जो है वो नाजुक है ट्रिटिकल है या वो बुमार है तो यह हम यह कहना चाहते हैं कि वो प्रोफेसर बीम सिंग जो है आज भी पूरी तरह से स्वस्त है और आप बहुत ही जल्दी आपके सामने भी आएंगे और आकल का जो आपकी देखे देखा ही होगा कल उनकी जो मीटिंगे कल उन्होंने आज प्रेस कांफरेंस भी जो डिली में की है उसकी भी आपको प्रेस लीज मिल गई है जो कि आज पबलिश हुई है तो मैं यह कहना चाहता हूँ जिस तरीके से पाकी पार्टिये द्वारा पैंथर्स पार्टी में कोई फैसला लिए गए जा आपकी पार्टिये द्वारा जो कि में लीडर द्वारा जो मीटिंग में कोई फैसले लिए गए है उसको पैंथर्स पार्टी सीरेस इंड़काती है थैंक्यों